अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. आज है मेरी कज़न का निकाह। फाइनली बहुत खुशियों वाला माहौल है हमारे घर पर। ये जो ब्लैक साड़ी में देख रहे हैं वो दुल्हन नहीं है, माशाल्लाह से मेरी ननद है, प्यारी सी ब्लैक साड़ी पहनी हुई है उन्होंने, दुल्हन के जैसे ही रेडी हुई हैं, माशाल्लाह बड़ी प्यारी लग रही थी। चलिए इनके नाम बता देती हूँ। आज जो क्रीम ड्रेस में है वो है हमारे बड़े जेठानी, इनका नाम है नसरीन। ब्लैक साड़ी में है मेरी ननद, इनका नाम है बसीरा। ग्रीन साड़ी में है मेरे दूसरे जेठानी, उनका नाम है नाजिया। तो यहाँ पर मैंने रेड साड़ी पहनी थी बनारस की। अब जिसका चैनल देख रहे हैं वो है Roohin Taj, ये रेड साड़ी में मैं ही हूँ। तो यहाँ पर हम जा रहे हैं अभी निकाह के लिए घर के बाहर स्टेज में। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दुल्हन को निकाह के लिए रेडी करके बिठा दिया गया है। एक प्लेट में शुगर डाल के हाथ इस तरीके से शुगर में रख के रहना होता है निकाह होने तक। निकाह के मॉर्निंग में शुक्राना रस्म हुआ था, इससे पहला वाला व्लॉग मैं शुक्राने का डाली हूँ, आप जाके देखिएगा। यहाँ पर कुछ रस्म कर रहे हैं। यहाँ पर पहले से ही सारे मिक्स ड्राई फ्रूट्स को एक प्लेट में डाल के रख लिया है। निकाह होने के बाद दुल्हन के ऊपर से और सब लोगों को यहाँ पर देने के लिए, उनका मुंह मीठा कराने के लिए। गांव में ज़्यादातर फंक्शंस घर के पास ही होते हैं। मेरी शादी भी हमारे घर के पास ही हुई थी। निकाह मस्जिद में हो रहा है, तो अभी सारे जेंट्स चले जाएंगे निकाह के लिए मस्जिद को। तो अभी आ गए थे निकाह नामे पर दुल्हन का साइन कराने के लिए। तो ये देखिए कितना बड़ा दिन है ना आज लड़की और लड़के वालों के सारी फैमिली मेंबर्स के लिए। आज दोनों परिवारों के लिए बहुत बड़ा दिन है। लड़के वाले तो बहुत खुश थे, हमारे घर बेटी आ रही है। वहीं पर लड़की वाले बहुत दुख में थे कि हमारे घर से बेटी चली जाएगी, हमारा घर सूना हो जाएगा। बेटियों की, लड़कियों की लाइफ कैसी होती है ना फ्रेंड्स, हम एक ही घर में पैदा होते हैं, वहाँ पर बड़े होते हैं, वहाँ पर हंसना खेलना भाइयों के माँ बाप के बीच, एक दिन भी माँ बाप के बिना, भाई बहनों के बिना दूर नहीं रहने वाली लड़कियाँ शादी के बाद, शादी के दिन से ही माँ के घर से मायका हो जाता है। और आज भी ऐसे लोग हैं कि अपनी बहू को बेटी नहीं मानते, उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते बेटी के रूप में, उन्हें ताना दिया जाता है, मारा जाता है, लड़ाई किया जाता है। ऐसा मत कीजिए, सब लोगों को मैं गलत नहीं कह रही, कहीं कहीं अभी भी ऐसा चल रहा है। लड़कियां अपना घर, अपना परिवार, अपने माँ बाप, भाई बहन, ऐशो आराम, हर चीज़ हर चीज़ कुर्बान करके आती है आपके घर को रोशन करने के लिए, आपका घर आबाद करने के लिए। लेकिन आज के टाइम में भी ससुराल में बहुओं को इज्जत नहीं दी जाती, उन्हें थोड़ा घुल मिलने के लिए टाइम नहीं दिया जाता, तो ऐसा मत कीजिए। बहुओं को भी बेटी मान के देखिए, उसके बाद आप भी खुश हो जाओगे बहुओं से, आपको भी एक बेटी मिल जाएगी, उन्हें भी माँ बाप का प्यार मिलेगा। प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरी बातों का गलत मतलब मत निकालिएगा। आप सब लोग भी कहीं ना कहीं जानते हो, कहीं ना कहीं गांव में अभी भी इस तरीके का रिवाज चल रहा है, इसीलिए मैंने बताया। जिसको भी गलत पहुंचा हो तो सॉरी, जिसको भी बुरा लगा हो तो सॉरी। घर के बड़े आए थे, आपने देखा होगा, दुल्हन का सिग्नेचर साइन करा लिया है निकाहनामे पर। निकाह मुकम्मल हो चुका है। अभी यहाँ पर फर्स्ट यहाँ पर मोतियों का ब्लैक कलर का लच्छा पहनाते हैं। नेक्स्ट लड़के वाले जो भी गोल्ड की ज्वेलरी लाई हुई है वो दुल्हन को पहना देते हैं। एक ही सेकेंड में रिश्ता कैसे चेंज होता है देखिए फ्रेंड्स। ये कभी किसी की बेटी थी, अभी बहू हो चुकी हैं। बेटी पर जितना हक माँ बाप का था शादी से पहले, अभी शादी होते ही, निकाह होते ही ससुराल और शौहर का हो चुका है। माँ बाप के घर में रहते लड़कियों को ज़िम्मेदारी क्या होती है पता नहीं चलती, मेहमानों को कैसे लेके चलना, कुकिंग कैसे करना, आ, कुछ भी नहीं पता होता। शादी के बाद लड़कियां सब सीख जाती हैं, हंसते हुए आंसुओं को कैसे छुपाना और आ, दूसरों के ताने कैसे सुनना, घर को साथ कैसे लेके चलना, अपनी खुशियों को कुर्बान करते हुए सब कुछ सीख जाती हैं बहुएं और बेटियां। थोड़ा सा वक्त दे दीजिए बस। अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आ रहा हो तो मेरे चैनल को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मैंने जो भी बोला सही है या गलत आप मुझे कमेंट में बताइएगा। मैंने पहले ही बताया है आपको, मेरे बातों का गलत मतलब मत निकालिए। कोई ना कोई मेरी बातों से भी सहमत होगा, आप भी सुनते होंगे बहुओं के साथ नाइंसाफ़ी की जाती है, तो बस इसी इसलिए बता दिया फ्रेंड, सॉरी। यहाँ पर अभी ड्राई फ्रूट्स बांट रहे हैं, आ, सब लोगों को दिया जा रहा है, सबका मुंह मीठा कर रहे हैं। यहाँ पर दुल्हन की माँ और दूल्हे की माँ मुबारकबाद देते हुए। यहाँ पर देखिए हमारे दूल्हे राजा आ गए हैं मस्जिद से दुल्हन को मिलने के लिए, आ, उन्हें आ, महार की रिंग पहनाने के लिए, अपना महार अदा करने के लिए। यहाँ पर पहले सर पे हाथ रख के कुछ पढ़ाया जाता है, उसके बाद लड़की का मुंह मीठा कर रहे हैं। अभी जो वो जितने भी रुपयों का महार बांधा होता है वो अभी निकाह में ही अदा कर देते हैं। ये देखिए वो महार में रिंग पहना रहे हैं लड़की को। माशाल्लाह दोनों बहुत प्यारे लग रहे थे, किसी की नज़र ना लगे। आप सभी माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। मैं फेस नहीं दिखा सकती फ्रेंड्स, फेस को छुपाना होगा मुझे। यहाँ पर अभी हो गया था खाने का टाइम, निकाह होते ही यहाँ पर खाना खिलाना शुरू कर देते हैं।
धूप बहुत ज़्यादा थी फ्रेंड्स। यहाँ पर लड़की वालों ने कोल्ड ड्रिंक और ice creams, non veg food items सभी उन्होंने अरेंज किया हुआ था। यहाँ पर गर्मी ज़्यादा थी ना, तो सिर्फ कुछ ठंडा खाने का ही मन कर रहा था, तो हम सब लेडीज़ यहाँ पर जमा होके बच्चों से आइसक्रीम मंगवा मंगवा कर यहाँ पर खा रहे थे। <laughs> ये देखिए सब बच्चे ला कर दे रहे थे सब लोगों को, तो हम इसमें ही मिल बांट के खा रहे थे आइसक्रीम्स। तो आइसक्रीम का फ्लेवर भी बहुत अच्छा था। अब वो सब लोग खाना खाने के बाद अभी हम यहाँ पर आके बैठे हैं खाना खाने के लिए। हमने खाना खा लिया था। यहाँ पर मेरे हस्बैंड और मेरे छोटे वाले बेटे को खिला रहे थे। कहीं भी चले जाओ ना फ्रेंड्स, बच्चों को संभालना बहुत मुश्किल होता है। इतने छोटे बच्चों को तो हाथ में ही नहीं रहते, जितना भी उठाओ हाथ में ही नहीं रहते, नीचे ही भागते रहते हैं, ढूंढना पड़ता है बच्चा कहाँ गया बोल के। तो यहाँ पर देखिए हम सब फ़ोटो खींच रहे थे। विदाई के टाइम दूल्हे को गिफ्ट दे रहे हैं, गले की चैन गोल्ड की और वॉच। तो यहाँ पर विदाई के लिए दुल्हन को रेडी करके बिठा दिया गया है। दुल्हन के मामा या भाई आ, सारे रस्म करते हैं। आप सबको बता दूं, लड़का और लड़की की फैमिली और ख़ानदान एक ही है। हमारे कज़न की शादी रिलेशन में ही हो रही है, तो हमारी दुल्हन हमारी बेटी उनके घर में जाके बेटी ही बन के रहेगी, उन्हें उतना ही प्यार देंगे। वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं। आ, हमारे आ, जो दुल्हन है ना, उनके अब्बा की सगी बहन का बेटा है, ऐसा रिलेशन है इनका। तो यहाँ पर देखिए अभी ये जो उठा रहे हैं दुल्हन को, ये हैं दुल्हन के भाई। तो ये अभी उठा के ले जाके स्टेज पे बिठाएंगे। इस तरीके से यहाँ का रस्म होता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए अभी ले जा रहे हैं दुल्हन को। सब देखिए आप देख सकते हो सब लोग वो भाई ही हैं। सब लोग साथ मिलके दुल्हन को लेके जाके स्टेज पे बिठाते हैं। यहाँ पर जितने भी रिलेशंस हो गए, जितने भी लोग हैं, सब लोग एक ही फैमिली के, एक ही परिवार के, और सब अपने लोग ही थे। तो यहाँ पर देखिए लाके बिठा दिया गया है स्टेज पे दुल्हन को। अभी सब लोग आ गए हैं विदाई के लिए। यहाँ कुछ रस्म चलेगी अभी। सब बड़े लोग मिलके बैठ के हाथ लड़की और लड़के का हाथ एक दूसरे के हाथ में दे के उन्हें कुछ बोला जाता है। तो उस तरीके से होता है यहाँ विदाई में रस्म। तो ये देखिए दुल्हन बहुत रो रही थी, तो यहाँ पर पानी पिला रहे हैं दुल्हन को।
दुख ऑटोमेटिकली आ जाता है ना फ्रेंड्स, जितना भी अपने घर में ही रिलेशंस में ही शादी हो तो दुख भी माँ बाप से दूर होने का आ जाता है, तो क्या कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दुल्हन और दूल्हे का हाथ लेके यहाँ पर जो घर के बड़े होते हैं सास ससुर, उनके हाथों में हाथ रख के उन्हें बोला जाता है, आज से हमारी बेटी आपकी बेटी हुई, इनका अच्छे से ध्यान रखिए, ये जो भी गलती करें, इनसे जो भी ऊंच नीच हो जाए तो उसका ध्यान आप रखेंगे, मेरी बेटी को खुश रखना, इस तरीके से कुछ वो बड़े लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर सब आके लड़की को माँ बाप, उनके भाई सब लोग यहाँ पर मिल रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए आप सब लड़के लोगों को ही दिखा सकती हूँ मैं, लेडीज़ को दिखाना मना है। तो विदाई का टाइम था तो सब लोग आके रो रहे हैं, मिल रहे हैं। एक तो बहुत डीजे साउंड से सॉन्ग डाल दिया था, बाबुल की दुआएं सॉन्ग विदाई का आप सब जानते ही होंगे वो सॉन्ग, और ये माहौल विदाई का, इतना रोना आ रहा था ना, इतना रोना आ रहा था, मैं बता नहीं सकती आपको। दुल्हन विदा होके कहीं नहीं जा रही है, अपने ही घर जा रही है। वहाँ अपनों से अपने घर के जैसा ही प्यार मिलेगा, क्योंकि फूफू के बेटे से ही शादी हुई थी ना, इसीलिए। तो फिर भी इतना दुख था, इतना रो रहे थे। ये देखिए भाई यहाँ पर पानी पिला रहा है। दुल्हन की छोटी बहन भाग के जाके बड़ी बहन के लिए पानी लेके आई। इतना रो रही थी ना वो, इतनी छोटी रहने के बाद भी उसे इतना पता है कि मेरी बहन जा रही है मुझे छोड़ के। जब उसका टाइम आएगा तो उसे पता चल जाएगा उसकी विदाई उसकी शादी में। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ किसी नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय, अल्लाह हाफिज़।